आप लोगों को बहुत जान के हैरानी होगी और इस case से क्या-क्या चीज़ें बाहर आ सकती हैं भविष्य में और कैसे कैसे लोगों का क्या-क्या चरित्र बाहर आएगा भविष्य में, ये तो देखने वाली बात। लेकिन अब तक क्या-क्या बाहर आया है और जस्ट रिया की अरेस्ट जब अनाउंस हुई है कि चौदह दिन की जुडिशियल कस्टडी में वो जाएगी, तब से जो तिलमिलाया है बॉलीवुड और महाराष्ट्र सरकार, वो आज मैं आपको बताने वाला हूँ, अच्छे से इन लोगों को एक्सपोज करने वाला हूँ प्रूफ के साथ। तो आप पूरी वीडियो में बने रहिएगा, कई चीज़ें आप मिस कर देंगे अगर आपने जल्दी छोड़ दिया तो, क्योंकि इनका ये, ये वाला जो चेहरा निकल के आया है ये जानना बहुत ज़रूरी, तभी हम उसी हिसाब से हम इनको रिस्पॉन्स देंगे। रिस्पॉन्स देंगे का मतलब यह है कि आ, कभी हम इनके कुछ पोस्ट देखें तो उस पर हमें क्या लिखना है, इनके ट्वीट देखें तो उसमें हमें इनको क्या रिप्लाई देना है, इनकी पिक्चरें आए, इनके ट्रेलर्स आए, इनके कुछ भी आए तो उन पे इनको हमको कैसा रिस्पॉन्स देना है। इनके चुनाव आ जाएं, महाराष्ट्र सरकार के चुनाव अगर आएँ तो हमें ये बातें भी ध्यान में रखनी है कि इनके क्या वादे होते हैं, इनके क्या दोहरे चेहरे हैं। खैर शुरू करते हैं। Sushant Singh Rajput के मामले में Rhea chakraborty पे बहुत समय से जांच चलना, उनको इंटरोगेट करना और जो तीनों एजेंसियां लगी हुई ईडी, सीबीआई, एनसीबी, एनसीबी ने सबसे ज़्यादा इनको इंटरोगेट और ड्रग कार्टेल के मामले में सबसे ज़्यादा इनको पूछताछ हुई, इनके खिलाफ सबूत भी मिले और एनसीबी ने साफ साफ कहा कि हमारे पास सबूत हैं, हमें ज़रूरत नहीं हिरासत की, लेकिन फिर भी चौदह दिन की जुडिशियल कस्टडी मांग ली और वो हिरासत में रहेंगी। और मुझे लगता है उस हिरासत में भी इनसे कुछ पूछताछ होगी, शायद कुछ ज़रूरत पड़ी एक दो दिन तो पूछ दिया, वरना इनको कोई नीड नहीं थी। और मुझे भी ज़्यादातर यही लगता है कि जनता के प्रेशर में सबसे ज़्यादा और कर लिया है, क्योंकि सबूत इतने ज़्यादा ठोस हैं कि सीधा इनको ट्रायल पे ले जाया जा सकता है और वहाँ पे प्रूफ किया जा सकता है। ये चौदह दिन की बहुत ज़्यादा खास ज़रूरत नहीं थी, इससे प्रेशर का कमाल था। जो बात है मैं ब्लंटली बोल रहा हूँ। दूसरी चीज़ ये, रिया ने अपने उस planned pre planned PR machinery के द्वारा जो इंटरव्यू लिया गया था उसमें भी कहा था कि सुशांत ड्रग्स लेते थे। और एनसीबी ने भी अपने आ, जो कि आपने जी न्यूज़ पे देखा होगा और मेरे पास भी वो रिपोर्ट हाथ लगी है कि जुडिशल कस्टडी के लिए जो पॉइंट्स दिए कि हमें इन इन कारणों के लिए चाहिए, उसमें ये लिखा हुआ है कि रिया सुशांत के लिए ड्रग्स लाती थी, ठीक है, एनसीबी द्वारा। अब इसके दो अलग अलग एंगल हैं, बहुत अच्छे से उस पर कोई ध्यान नहीं दे रहा, लेकिन सिर्फ लोग यही पूरा बॉलीवुड ही दिखाने में लगा हुआ। इनफैक्ट एक मैडम ने तो ये भी कह दिया कि सुशांत अगर जिंदा होता तो वो भी जेल जाता। बेशर्मी की वो लेवल है, आपको पता चलेगा वो कौन है, शौक हो जाएंगे अगर आपको पता है इस मोमेंट पे तो कमेंट बताइए। तो पहला एंगल तो ये बनता है कि हम लोग हमेशा से कह रहे हैं कि जो अबेटमेंट टू सुसाइड है, आप उसको ड्रग्स देती थी, उसको बाईस बाईस घंटे बेहोश रखती थी, लोग कहते थे कि वो सोते ही रहते थे, इनएक्टिव रहते थे जब से घूम के आए थे वगैरह वगैरह। तो आप उनके लिए ड्रग्स लाती थी, अगर ये स्टेटमेंट सही माने तो ये आपकी इच्छा थी, ये भी हो सकता है, मैं जो थ्योरी दे रहा हूँ उसके हिसाब से ये आपकी इच्छा थी कि आप उनके लिए ड्रग्स लाती थी और आपने अपने मोटिवेटेड अटेम्प्ट से उनको ड्रग्स दिए और उनकी ये हालत की, उन्होंने नहीं मंगाया, ये भी हो सकता है ना। तो फिर हम उस पहलू को क्यों इतना बल दे रहे हैं कि सुशांत नशेड़ी था, उसने अपने नशा करने के लिए ड्रग्स मंगाए। और ये जो फोटो आप देख रहे हैं, आज मैं इस फोटो को हर थोड़ी देर में आपके सामने ही रखूंगा, ये आप ये हंसता खिलता चेहरा देखिए, आप इस चेहरे को देख के ये सोचिए कि जिस लड़की पे इसको मारने का इल्ज़ाम है, सुसाइड तक ले जाने का इल्ज़ाम है, हत्या में संलिप्त होने का भी थोड़ा बहुत इल्ज़ाम है, उसको ड्रग देने का इल्ज़ाम है, उसकी ज़िंदगी बर्बाद करने का इल्ज़ाम है, उसको फाइनेंशियली एक्सप्लॉइट करने का इल्ज़ाम है, वो लड़की अगर ट्रायल्स फेस करती है, चाहे मीडिया ट्रायल हो, चाहे जुडिशियल ट्रायल हो, चाहे जो हो, पूछताछ हो, इंटरोगेशन हो, अगर वो सही है, अगर वो लड़की आ, सही है, उसने सब कुछ नहीं किया, तो वो न्यायिक प्रक्रिया से गुजर के बाहर आ जाएगी और उसका सम्मान मीडिया में होगा कि लड़की सही थी, हमने फंसाया, या फिर समाज में होगा कि हमारी गलती थी, हमने उसको ज़्यादा जज कर लिया, बेचारी लड़की, उसकी रिस्पेक्ट बढ़ जाएगी। लेकिन अगर वो गलत है तो आप बचाने की कोशिश क्यों कर रहे हैं? अगर हम ये डिसाइड कर रहे हैं फॉर the time being कि वो गलत है, तो आप भी तो डिसाइड कर रहे हैं कि वो सही है। पर यहाँ मेरा कहना यह है कि उसको जांच की प्रक्रिया को सब कुछ फेस करने दो। इतने नाटक क्यों, इतने टंटे क्यों, इतनी जलन क्यों, इतनी प्रॉब्लम क्यों? और आप कह रहे हैं कि उसके साथ गलत हो रहा है, उसको नहीं देना चाहिए, उसको फेस नहीं करना चाहिए, वगैरह वगैरह। तो एक तरफ तो अगर एक लड़की के साथ कुछ कठोर कदम उठाए जा रहे हैं, न्यायिक प्रक्रिया का वह हिस्सा है, तो पूरा समाज, जब डीजीपी गुप्तेश्वर पांडे जी ने बोल दिया कि इसकी औकात नहीं है, तो बहुत सबने फेमिनिज्म जाग गया सबका, ठीक। फिर आ, उसके बाद ये जितने अभी जो सीन हुआ है उसके बाद सबका फेमिनिज्म, सबको ऐसा लगता है पैट्रियार्की चल रही है, पितरात्मक सत्ता सत्ता चल रही है कि आ, लड़के के साथ कुछ गलत हुआ तो लड़की की ही गलती है। देखा जाए तो आज तक समाज हमारा अपोजिट करता है, लड़की को कुछ भी अगर किसी ने बोल दिया तो लड़का ही गलत होगा, लड़की ने अगर कह दिया लड़के ने छेड़ा है तो लड़के को मान लिया जाता है कि वो रेपिस्ट है। लेकिन यहाँ पे अपने अपने कॉन्फिडेंस के हिसाब से, अपने आ, सुविधा के हिसाब से जो जचा आपने फिट कर दिया और पैट्रियार्की बना दी। और ये एक मैनिपुलेटेड कह दें, मोटिवेटेड कह दें, प्लान कह दें, स्क्रिप्टेड कह दें, एक ही स्क्रीनशॉट कह दें, एक ही placard कह दें, मोस्ट ऑफ द बहुत बड़ी तादाद में सेलिब्रिटीज़ को भेज दिया गया है और उन्होंने अपना रंग रूप दिखाना शुरू कर दिया। एक एक करके मैं सबका दिखाऊंगा, सबका चलेगा। यहाँ पे वीडियो लंबी हो सकती है, मुझे नहीं पता, आप लोग को रुकना है रुक जाइए, क्योंकि आपको जानना जरूरी है कि किसका पाखंड कैसा है और उसको कैसे एक्सपोज करके रखना है। भविष्य में इनकी पिक्चरें आएंगी, इनके दोहरे चरित्र आएंगे, आप अभी देख लीजिए ना इनका असली चरित्र कैसा है। और उसके पीछे का भी मैं कारण बताऊंगा, एक थ्योरी उसकी भी मैं दूंगा। पहले थ्योरी दे दें, ज़्यादा आपको समझ में आने लग जाएगा। ये ड्रग कार्टेल वाली थ्योरी जो सब कह ही रहे हैं कि आपको एक थ्योरी पहले से पता होगी कि बॉलीवुड मतलब दाऊद इब्राहिम का हाथ हर जगह सबके पास, दाऊद इब्राहिम और खान्स की ट्यूनिंग आती रहती न्यूज़ों में पहले, पुरानी बातें ही सब। फोटोज़ आपने सलमान खान की देखी होंगी, अनिल कपूर की देखी होंगी, पुरानी पिक-, वो पिक्चर्स लीक होती रहती जो, आ, संजय दत्त की, संजय दत्त का इन्वॉल्वमेंट। तो यहाँ किसी को छोड़ना नहीं चाहता हूँ, जो है जो मतलब न्यूज़ का हिस्सा था, जो कंट्रोवर्सी का हिस्सा था, आप सबको पता होगा। तो बॉलीवुड दाऊद इब्राहिम आपको पता है। अब जो बॉलीवुड और ड्रग्स का निकल रहा है, और ड्रग्स यानी आईएसआईएस और दाऊद इब्राहिम, ठीक, ये मैं थ्योरी दे रहा हूँ, आप अपने मन से सबूतों के हिसाब से आप इसको आ, अंजाम तक ले जाइए। तो जब ड्रग्स वाला सिस्टम होता है, और आपने एक कास्टिंग काउच भी सुना होगा, तो एक कोई इनोसेंट सी लड़की आई, शुरुआत में इंटर हो रही है, ये आउटसाइडर है चाहे इनसाइडर है, जैसी भी है आ रही है। इनसाइडर्स को तो हमेशा से ही ये सब फैसिलिटी थी कि आप जब चाहे पुड़िया ले सकते हैं वगैरह वगैरह, लेकिन आउटसाइडर आई, आपने पहले उसको पार्टी में बुलाया सोशलाइज करने के लिए, किसी ना किसी चीज़ में उसको ड्रग मिला, उसको आदत पड़ गई, उसको और नीड हुई, वो और नीड हुई तो उसने किसी को किसी ना किसी तरीके से अप्रोच किया। अब नीड आपको जब ड्रग्स ऐसी चीज़ है, उस ड्रग्स की नीड को फुलफिल करने के लिए आप लिटरली कुछ भी कर जाते हैं, चाहे वो फिजिकल होना भी हो तो। तो इस तरीके से कास्टिंग काउच वाला सिस्टम बन जाता है। कभी कभी लोग इतना बेशर्म होते हैं, डायरेक्टली अप्रोच कर देते हैं, फिर वो आप देखते हैं कि मीडिया में आता है कि इन्होंने मेरे साथ ये अप्रोच किया। ड्रग वाली महिला कभी आपको ये नहीं बताने वाली कि मेरे साथ कास्टिंग काउच हो, कभी नहीं बताएगी, क्योंकि उसने अपनी मर्जी से किया है। जो जिस, जिसने, जिसने बिना ड्रग्स की नीड के किया है या करना पड़ा है या फिर करने से मना किया है, जो भी, वो अपना किस्सा खोलती है। तो ये चीज़ हमेशा ध्यान रखिएगा। तो उसको ड्रग्स के लिए ये सब करना पड़ा और फिर उसको ड्रग मिला, फिर ड्रग्स मिलता गया, फिर ये रिलेशन बना रहा। फिर अब यह है कि अब ये ड्रग्स के जितने भी you know links हैं, जितने भी तार जुड़े हैं, सबको एक एक बार जाता होगा कि भैया आप हमारी बंदी के support में खड़े हुई है जो फंसी हुई है, नहीं तो कल को उसने आपका नाम ले लिया या मैंने लिवा दिया तो आप सब नपेंगे।
और वैसे भी ऑलरेडी एनसीबी के पास 20 से 30 के अंदर में बहुत सारे सेलिब्रिटीज़ के नाम हैं, बॉलीवुड के लोगों के नाम हैं। और आज मैं जित-, जितने लोगों की फ़ोटो, स्क्रीनशॉट, उनके पोस्ट दिखाने वाला हूँ, क्या पता ये उस लिस्ट के अंदर हो, क्या पता सरकार के कई लोग मिले हों, क्योंकि बड़े बड़े I A S, I P S, ministers, इनके यहाँ भी लड़कियाँ जाती हैं बॉलीवुड से। थ्योरी दे रहा हूँ, बस थ्योरी दे रहा हूँ, थ्योरी सही गलत भी हो सकती है तथ्यों के आधार पे, ये मैं नहीं कह रहा हूँ। आप अपने हिसाब से अगर आपको पता होगा तो आप खुद ही दिमाग में समझ जाएंगे कि कितना सच है ये। तो उनको इसलिए भेजा जाता है उनके पास कि उनको जो भी लड़कियों की जो नीड पूरी हो गई, सॉरी मेरे वर्ड्स अगर वल्गर लग रहे हो तो, और बदले में ड्रग्स मिल गया। अब अगर ये है कि अगले ने आपका काम नहीं किया तो आप उसको कहेंगे कि बेटा एक बार लड़की ने कंप्लेन कर दी कि तुमने ड्रग्स लिए, तुमने उसको एक फिजिकली एक्सप्लॉइट किया, तो तुम्हारी ज़िंदगी बर्बाद, चाहे वो आई ए एस हो, I P S हो, पत्रकार हो, पत्रकार समझ रहे हैं, नराजदीप ने कुछ किया था किसी के लिए, खैर फिर चाहे कोई हरामखोर हो, समझ रहे, चाहे कोई सोनिया सेना से हो, कोई भी हो सकता है ना, कोई भी हो सकता है, कहीं भी सप्लाई गई होगी, महाराष्ट्र का ही कार्टेल है, कहीं भी कुछ भी हो सकता है। और मुझे महाराष्ट्र गवर्नमेंट की एक चीज़ समझ में नहीं आ रही, शिवसेना की एक चीज़ समझ में नहीं आ रही कि उनको छत्रपति शिवाजी महाराज के ऊपर किसी ने कुछ बोला है, जबकि उसने नहीं बोला, उसने सिर्फ गौरव की बात करी है, उनके सम्मान में ही सब कुछ बोल रही है वो लड़की कंगना रनौत, उसने अपमान में कुछ नहीं बोला छत्रपति शिवाजी महाराज के। लेकिन खैर, अगर शिवसेना को लगता है, sanjay raut को लगता है कि उसने कुछ बोला, तो आपको नहीं लगता कि सबसे बड़ी गंदगी तो बॉलीवुड में भरी पड़ी है, उसको क्लीन करिए ना, ड्रग कार्टेल को एक्सपोज करने में मदद करिए, खूनियों को फंसाइए, दंगाइयों को हटाइए। लेकिन BMC ने आज उसके ऑफिस पे दस्तक की है, उसका ऑफिस तोड़ने के लिए। आपको मैं न्यूज़ दिखा देता हूँ। अभी मैं जब मैं वीडियो बना रहा हूँ, क्या पता वो टूट रहा होगा, या जब तक कोई लीगल नोटिस आ गया तो बात अलग है। और अभी तक कंगना पहुंची भी नहीं थी जब तक मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो एक लड़की के पीछे इतना पड़े हुए हैं लोग, एक वही मतलब कंगना रनौत के पीछे पूरी बॉलीवुड इंडस्ट्री पड़ गई है लगभग, मैक्स टू मैक्स। कोई दिक्कत नहीं है कि अगर लड़की को हरामखोर कह दिया किसी ने तब आपका फेमिनिज्म नहीं जाग रहा है। उस लड़की का ऑफिस तोड़ने के लिए BMC पहुंच गई है तब आपका डेमोक्रेसी ख़त्म नहीं हुई है, तब आपकी फ्रीडम ऑफ स्पीच खतरे में नहीं आई है, तब फेमिनिज्म खतरे में नहीं आया है। एक लड़की को पूरी सरकार और बॉलीवुड में मिलकर फंसा रहा है, लेकिन वही दूसरी लड़की के साथ न्यायिक प्रक्रिया में कुछ किया जा रहा, प्रोसेस के हिसाब से, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसेस के हिसाब से। कोर्ट ने बेल और ये सब चीज़ें ग्रांट करने से मना किया है, किसी पॉलिटिशियन या एक्टर ने नहीं, किसी जांच एजेंसी ने मना नहीं किया, कोर्ट ने रिजेक्ट किया उसकी बेल प्ली।
तो आपको इतनी दिक्कत है और यहाँ इलीगली कुछ हो रहा है, आप सब चुप हैं। खैर, तो यहाँ तो कई चीज़ें एक्सपोज हो चुकी हैं, आप खुद अंदाज़ा लगा लीजिए कैसे कैसे किसे किसके चेहरे सामने आए। काफ़ी लेट हो रहा है लेकिन चलो ठीक है। अब मैं आपको सारी फ़ोटोज़ दिखा देता हूँ। वो जो फ़ोटोज़ थी जिसमें आपको ये देखने को मिलेगा कि कौन से लोग उनको क्या-क्या placard दिए जो कॉमन है, जो सबके पास हैं और एक ही शब्दावली में है। आप ये देखते जाइए। और ये लोगों की तादाद कम नहीं हो रही है। अगर आपको लगे कि इनके एट the rate करके जो नाम लिखा है या फिर अगर शक्ल ना दिख रही हो सिर्फ नाम लिखा, आप ढूंढिए ये कौन है, नहीं तो मैं बताता जाऊंगा। चलिए मैं ही मैं ही दिखाता जाता हूँ, मैं ही बताता जाता हूँ। अगर आप पे छोड़ दिया कहीं आपको पता ही ना चला हो और आपने तो उसको चढ़ा बढ़ा के रखा, नहीं तो बहुत अगला तो बहुत अच्छा आदमी है। श्वेता बच्चन, अच्छा श्वेता बच्चन ने भी लिखा roses are red violets are blue, let's match the patriarchy me and you. Rohit Roy, Ronit Roy के भाई, ये दो लोग वैसे हैं जिनका वैसे भी बॉलीवुड में कुछ अस्तित्व ना के बराबर है। हुमा कुरैशी, हुमा कुरैशी को आप सब जानते हैं। गौहर खान, ये गौहर खान मुझे किसकी तरह लगती है, राखी सावंत से कम नहीं लगती थोड़ी बहुत किसी किसी मामले में। नेहा धूपिया, नेहा धूपिया तो बीच में इतना ट्रोल हुई थी अपने रोडीज़ वाले, बहुत ज़्यादा फेमिनिस्ट बन रही थी, it's her choice. Dalli. Amrita Rao, Radhika Apte, Vidya Balan, Sonam Kapoor, Dia Mirza. Sonam Kapoor का तो एक ट्वीट भी है। और ये इसको आपने देखा होगा मूवी में बहुत बड़े नहीं छोटे मोटे रोल ही मिलते हैं, नाम याद नहीं आ रहा। अरे ये वो है सेक्रेड गेम्स वाली लग रही है मुझे, कुक्कू, कुक्कू का जादू, उन्होंने दिखा दिया जादू अपना। और ये शिवानी डांडेकर लग रही हैं, ये दोनों बहनें मुझे लग रहा है। अनुराग कश्यप, ये सबसे बड़ा हरामी है, हरामखोर। हरामखोर मतलब तो महाराष्ट्र में नॉटी होता ना, ठीक है, हरामखोर बोलूँगा मैं, सबको बोलूँगा। तापसी पन्नू, पढ़िए बस तापसी पन्नू पढ़िए। She was in consuming financing and procuring for Sushant, so in that case if he was alive he would be, he would have been put behind bars too, question mark. और नो, यही है वो मैडम, मैंने शुरुआत में कहा था ना कि इन्होंने कहा था अगर वो जिंदा होता तो क्या वो भी जेल जाता। तो क्या मतलब अगर वो इस तरीके से इलीगली पकड़ा जाता इन that case, तो क्या उसको छोड़ देना जायज़ था? एक बार मैं बात बता रहा हूँ, ये जिस तरीके से क्वेश्चन मार्क ला के सरकाजम क्रिएट करने की कोशिश कर रही हैं कि उसको हम लोग फेवर करते, उसको नहीं भेजते और लड़की है इसलिए इसको भेज देते। वाह। राधिका मदान, ये वो हैं जो जो अंग्रेज़ी मीडियम में इरफान खान साहब के अपोजिट में जो बच्ची थी उनकी, वो है मैडम। बेटा अभी आप निकली हैं अंडे से, मत घुसिए इस मार में, बहुत आलिया भट्ट वाला हाल हो जाएगा आपका, मैं बता रहा हूँ, सड़क टू वाला हाल हो जाएगा आपकी किसी भी पिक्चर का। फिर फरहान अख्तर, फरहान अख्तर इतना बड़ा ये जाहिल आदमी है, इसलिए मैं बवाल में पहुंच गया सिर्फ इसलिए कि बहुत लोग आ रहे थे, बहुत लोग बहुत कुछ कह रहे थे, तो मुझे भी अपना बहुत कुछ कहना था। आपने बयान इसके सुना ही होगा। खैर लिस्ट बहुत लंबी भी हो सकती है, क्या पता मुझे इतने ही लोगों का पता हो, क्या पता और लोग छुपे हों, क्या पता और लोग अभी डाल रहे हों, अपलोड करो जब तक मैं वीडियो बना चुका हूँ या बना रहा हूँ या फिर आप देख रहे हैं, क्या पता उसी समय उसके कुछ समय बाद बड़े बड़े और सेलिब्रिटी सामने आए, मुझे नहीं पता। लेकिन हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है कि कोई सिर्फ एक जुडिशियल प्रोसेस से गुजर रहा है, सिर्फ कल को कंगना को भी गुजारिए, जायज़ प्रोसेस से, जायज़ तरीके से, कोर्ट के द्वारा कोई कुछ नहीं बोलेगा, कोर्ट किसी के कंट्रोल में नहीं होती। लेकिन जो कंगना के साथ अभी हो रहा है उस पर सब शांत है, सबका फेमिनिज्म शांत है, और रिया के लिए सबका फेमिनिज्म एकदम उफान मार रहा है। इससे आपका सिर्फ पाखंड पता चलता है। मैं चाहता हूँ इन बॉलीवुड वालों की नाक में दम कर दे ये मेरी ये वीडियो, और आप खूब शेयर करिए प्लीज़। मेरी रिक्वेस्ट है कि बॉलीवुड तक जाए, मुंबई महाराष्ट्र तक जाए, प्लीज़ वीडियो वायरल कर। अगर आप यहाँ तक देख चुके हैं तभी आप ऐसा कर सकते हैं, वरना आप पहले स्किप कर चुके होंगे तो बात ही अलग है। खैर अब हमें डिसाइड करने की जरूरत है कि बॉलीवुड को हमें ही क्लीन करना पड़ेगा। उसके कई तरीके हैं क्लीन करने के। सबसे एक तरीके ये हैं कि आपको, आपको पता है कि वो स्ट्रगलिंग एक्टर कौन है, वो स्ट्रगलर कौन है जिसको ज़रूरत है कि उसकी पिक्चरों को देखा जाए, उसकी एक्टिंग में इतना दम है कि उसको अप्रिशिएट किया जाए, उसको एक्टिंग के हिसाब से, स्ट्रगलिंग के हिसाब से उसको जज किया जाए जनता के द्वारा, और उसको प्रमोट किया जाए, उसकी पिक्चरों को बहुत देखा जाए, उसकी वीडियोस को बहुत वायरल किया। मतलब मैंने कहा जनता के पास और कोई काम ही नहीं ये सब करे, लेकिन जब आप करें तो सपोर्ट करें खुला। लेकिन ये जो जितने नाम हैं इनका अब आगे कुछ आए तो आपको याद होना चाहिए कि इन्होंने किस मुद्दे पे कौन सा स्टैंड लिया था, और कंगना के लिए बिल्कुल साइलेंट और रिया के लिए बिल्कुल वायलेंट। आज के लिए इतना ही। अगली कोई खबर होगी, किसी और मुद्दे पे कुछ होगा तो फिर वीडियो बनाऊंगा। अच्छा लगा तो लाइक शेयर जरूर करिएगा, ये मेरी पर्सनल रिक्वेस्ट है। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।